मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को एक्सरसाइज थ्री ई और थ्री एफ बताऊंगी। जो थ्री ए है आपका, tick the correct unit, which standard unit will you use to measure the capacity of. तो इसमें फ़ोटोज़ दिया रहा, दिया गया है और उसके नीचे ऑप्शन में लीटर और मिलीलीटर का भी दिया गया है। जो लीटर है उसमें लीटर में टिक करेंगे, जिसमें मिलीलीटर आता है उसको मिलीलीटर में। जैसे फर्स्ट है आपका मिल्क, तो ये वन लीटर होगा, तो वन लीटर में टिक करेंगे। फिर बी में है एप्पल जूस, टू हंड्रेड एम एल का आता है, तो ये टू हंड्रेड एम एल। फिर पेंट में हम किस में करेंगे, लीटर में, क्योंकि ये भारी मात्रा में रहता है, मतलब बाल्टी दो litre, two litre, one litre, three litre इस, इस कैपेसिटी में इसको मिला खरीदा जाता है, तो इसलिए यहाँ पे टू लीटर। फिर डी है आपका कोल्ड ड्रिंक का बॉटल, ये भी आपका एम एल में होगा क्योंकि कम मात्रा है इसमें, तो थ्री हंड्रेड एम एल। और सिंटेक्स है, उसमें पानी कम रहेगा या ज़्यादा, तो ये वाला फाइव हंड्रेड लीटर का है, मतलब इसमें फाइव हंड्रेड लीटर में आपको टिक लगाना है। फिर गाड़ी में हम कितना पेट्रोल डलाते हैं लीटर के हिसाब से, कभी भी मिली लीटर के हिसाब से तो डलाते नहीं है, इसलिए हम लोग इसमें थर्टी लीटर में टिक करेंगे। फिर tick the container that has more capacity and cross the container that has less capacity. तीन फोटोज़ दिया गया है, उसमें सबसे मोर कैपेसिटी मतलब बड़ी वाली बॉटल में आपको हमको टिक लगाना है और सबसे जो कम है उसमें हमको क्रॉस करना है। इन तीन फोटोज़ में लास्ट वाला बॉटल आपका ज़्यादा है, मतलब मोर कैपेसिटी वाला है, इसलिए हम लोग इसमें राइट किए हैं। और सबसे कम है फ्रूटी का ये छोटा वाला पैक, तो इसमें हम लोग क्रॉस कर दिए हैं। तो हम लोग दोनों में ही क्रॉस कर सकते हैं। फिर है बकेट दिया गया है, फिर कप दिया गया है, फिर आपका मग दिया गया। तो सबसे ज़्यादा सामान किस में आएगा, बकेट में, इसलिए हम इसको टिक करेंगे। सबसे कम सामान किस में आएगा, कप में, तो कप और मग में हम लोग क्रॉस करेंगे। फिर सी में दिया है फ्लैक्स है, फिर कप है, फिर एक स्पून है। तो सबसे ज़्यादा कितना वाटर बॉटल में आएगा पानी, मतलब इसमें ज़्यादा कैपेसिटी आएगा, इसलिए हम लोग इसको टिक करेंगे। और स्पून में सबसे कम मात्रा में आएगा, इसलिए हम लोग स्पून को क्रॉस करेंगे। तो साथ में हम लोग मग को भी क्रॉस करेंगे। अब है थ्री एफ एक्सरसाइज, इसमें कुछ आपका प्लस है, एडिशन है, और कुछ आपका सब्ट्रैक्ट है। तो हम लोग पहले एडिशन करेंगे। Five plus five, five plus one आपका सिक्स, सिक्स प्लस टू आपका एट, ये आपका एम एल में आ गया। लीटर में फोर प्लस टू आपका सिक्स होता है। फिर यहाँ है सेकंड वाला seventy five litre two hundred seventy plus करना है एटी थ्री से लीटर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी से, तो ज़ीरो ज़ीरो हो गया, seven plus two nine, two plus three five, तो एम एल हो गया और litre five plus three eight, seven plus eight आपका फिफ्टीन, तो one hundred fifty lit fifty eight litre five hundred ninety M L. फिर यहाँ पे इसको भी प्लस करना है, ज़ीरो प्लस फाइव फाइव ही आ जाएगा, two plus three five, five plus one six, Zero plus one one, two plus one three, तो thirty one litre six hundred fifty five M L. फिर हम लोग डी करेंगे, तो ये आपका प्लस है, सॉरी माइनस है, सब्ट्रैक्ट करना है, तो टेन हो गया आपका, ज़ीरो हो गया टेन, फोर्टीन हो गया आपका थर्टीन और सेवन हो गया आपका सिक्स। तो टेन में से फाइव किया माइनस फाइव हुआ, थर्टीन में से seven eight nine ten eleven twelve thirteen six हुआ, two plus two plus six minus two आपका फोर आ गया, सिक्स माइनस फोर आपका आ जाएगा टू, तो two litre four hundred sixty five M L. फिर ये आपका प्लस है, seven plus zero seven, eight plus three eleven, carry one, six plus four ten, carry one eleven, ये आपका एम एल में आ गया, carry one, five plus eight आपका thirteen, carry one fourteen, fourteen litre one hundred seventeen M L. फिर ये आपका माइनस है, टेन में से माइनस टू एट हुआ तो टू, टू माइनस टू हुआ ज़ीरो, नाइन में से सेवन गया टू, थ्री में से टू माइनस हुआ तो वन, सिक्स में से माइनस फोर किए तो two, twenty one litre two hundred two M L. फिर ये फिर जी वाला माइनस है आपका, ये आपका फिफ्टीन सिक्स, फिफ्टीन में से एट गया सेवन बचा, सिक्स माइनस सिक्स ज़ीरो, ये आपका ten minus two eight nine और ये आपका eight minus four four, four litre eight hundred seven M L. फिर आपका ये ट्वेल्व हो गया, यहाँ पे आपका ये ट्वेल्व हुआ, फिर ये आपका सिक्स हुआ, तो ट्वेल्व माइनस सेवन आपका फाइव आया, एट माइनस ट्वेल्व आपका फोर आया, सिक्स माइनस फोर आपका टू आया, two hundred forty five M L हो गया। लीटर में three, eight minus five three, seven minus six one, thirteen litre two hundred forty five M L. फिर ये ज़ीरो दोनों को प्लस करना है, thirteen carry one, one plus four आपका five plus carry one six litre आया, थ्री प्लस सेवन आपका टेन आ गया, carry one, one plus two three, three plus carry one four, तो forty litre six hundred thirty M L. तो इस तरीके से आपका सिक्स ई और एफ बुक वर्क ही है, आप इसको बुक में ही कंप्लीट करके मुझे सेंड करिएगा। एक्सरसाइज थ्री जी है वो आपका कॉपी वर्क है, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Okay, thank you.